So welcome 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 hpkalerts online live exam में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। अभी हम बात करने वाले हैं पूरी तरह से Bijli bord bhrti के बारे में और तमाम हिमाचल प्रदेश में नई भर्तियों की अपडेट आपके सामने मैं देने वाला हूं। और हिमाचल प्रदेश में नई एजेंसी को लेकर क्या नई अपडेट है और कब तक ये वैकेंसीज आएंगी उसके बारे में भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। और नई वैकेंसी जो एजेंसी है आपकी बनाई गई है उसका नाम क्या होगा उसके बारे में भी हम इस वीडियो में पूरी तरह से बात करने वाले हैं दोस्तों। और नए जो अगे, अगर आप अभ्यर्थी हैं, अगर जो नए लोग हमारे चैनल के साथ जुड़ रहे हैं तो उनको बता दिया जाए जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन पर आपको मिल जाएगा हमारे WhatsApp group का, तो उसको जरूर से ज्वाइन करें। वहां पर आपके ऑनलाइन लाइव एग्जाम जो है hpkalerts टीम द्वारा एप्लीकेशन में करवाए जाते हैं। तो वहां पर हिमाचल प्रदेश के बहुत सारे तमाम स्टूडेंट जुड़े हुए हैं और अपनी एग्जाम की प्रैक्टिस को और भी बेहतर बना रहे हैं और प्राइज पूल से प्राइज भी जीत रहे हैं। तो जल्दी से जल्दी हमारे WhatsApp group के साथ जुड़िए और जितने डायरेक्ट आप डीएम कर सकते हैं अगर आपको उस ग्रुप में जुड़ना है। तो अभी हम बात करने वाले हैं कि हिमाचल प्रदेश में भर्ती जो है आने वाली है और अगर मेन बात की जाए तो कौन-कौन सी अपडेट हमारे पास है, तो शास्त्री भर्ती में मंडी में भरे गए सबसे ज़्यादा पद। तो हिमाचल प्रदेश में बैच वाइज जो है भर्ती, अ, जो है स्टार्ट हो चुकी है। तो सबसे ज़्यादा पदों की संख्या अगर देखी जाए तो हिमाचल प्रदेश में मंडी जिला में है। तो पदों की टोटल संख्या जो है एक सौ इक्यावन जो है सिर्फ मंडी को मिली है और दो बिलासपुर और आप देख सकते हैं बिलासपुर और लाहौल स्पीति में जो है जीरो जीरो पद इसके शास्त्री भर्ती के हैं। और आगे हम बात कर लेते हैं बैच वाइज भर्ती को दो माह का टारगेट दे दिया गया है। दो माह के अंदर जो है बैच वाइज भर्ती आपकी कंप्लीट होने वाली है एजुकेशन डिपार्टमेंट में। तो बैच वाइज भर्ती को लेकर शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर, जो शिक्षा मंत्री हैं तो रोहित ठाकुर जी हैं, इस ये जो क्वेश्चन है पेपर में भी आता है, आप सभी को पता होना चाहिए। तो पेपर, अ, देखिए निर्देश के अनुसार जो है जल्द ही पीजीटी और टीजीटी और शास्त्री जेबीटी की बैच वाइज भर्ती स्टार्ट हो चुकी है। तो इसमें से जो बची भर्तियां आपकी छह हज़ार हैं लिखित रूप में, जो आपके जो है पेपर होगा इसका जो इक्कीस सौ, अ, पद हैं उसमें भी होगा। तो आपकी जो, अ, नई वैकेंसीज है जिसका जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है राज्य चयन आयोग करने वाला है। तो नया रिक्रूटमेंट एजेंसी का नाम आपको बता दिया जाए तो ये इसका नाम पूरा नाम है राज्य चयन आयोग, जो वो जो है जल्द ही इसी की भर्ती, इस भर्ती को सबसे पहले जो है आपको प्रायोरिटी देगी। तो टीजीटी पीजीटी की भर्ती भी इसमें आ रही है और शास्त्री की भर्ती भी आ रही है और जेबीटी वालों की भर्ती भी आपकी इस नई रिक्रूटमेंट एजेंसी में जल्द ही आएगी। और कौन-कौन सी वैकेंसीज हैं जो जल्द ही आने वाली हैं उसके बारे में भी हम बात करेंगे। और जेबीटी टेट की परीक्षा के लिए अभ्यर्थियों ने मांग उठाई है कि उनकी फीस वापस की जाए। तो ये क्या मामला है? तो हिमाचल प्रदेश में अगर देखा जाए तो जेबीटी टेट के आवेदन जेबीटी के लिए बीएड जो है अभी एलिजिबल नहीं की गई है। तो उसके अकॉर्डिंग देखा जाए बीएड के अभ्यर्थी जो हैं जेबीटी के लिए एलिजिबल नहीं है, जिन्होंने जेबीटी कर रखी है तो वो एलिजिबल हैं, तो इनको जो है इसका इसका लिए फ़ायदा है। तो अभी बीएड वाले जो अभ्यर्थी हैं वो मांग कर रहे हैं कि जिन जिन्होंने पहले जो अपना पेपर भरा तो उसकी जो फीस है उनको वापस की जाए। तो आक्रोश जो है लोगों में है। तो अब हिमाचल प्रदेश में मैंने आप सभी को बता दिया, तो जल्द ही हिमाचल प्रदेश में आने वाली है राज्य चयन आयोग की खुद की वेबसाइट। अगर आप HPRCA direct search करेंगे तो ये आपको नाम मिलेगा, गूगल में रजिस्टर हो चुका है हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग, जो नाम है वो चेंज कर दिया गया है। और मेन बात जो Bijli bord भर्ती को लेकर है वो क्या है, तो हिमाचल प्रदेश में इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड को लेकर जो है ये जो अपडेट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है सभी अभ्यर्थियों के लिए, तो ध्यान से सुनिए। तो इलेक्ट्रिकल जेई की भर्ती जो है 200 पदों की दो सौ पदों की मांग कर रही है सर्विस कमेटी। सर्विस कमेटी के साथ हालांकि हमारी बात भी होती रहती है, हमने बात भी की थी इसमें, तो इसके बारे में मैंने बताया था आपको कि जो पिछली पुरानी 78 जो पोस्टें निकाली गई थी Himachal Pradesh staff selection board द्वारा, तो वो जो वैकेंसीज हैं अभी तक नहीं हुई हैं, स्थगित होने के बाद वो वैकेंसीज जो है फंस चुकी हैं। उसके बाद जो सर्विस कमेटी की जो मीटिंग हुई थी सितंबर में, बोर्ड प्रबंधन की जो मीटिंग वार्तालाप हुई थी, जो आपको सर्विस कमेटी की मीटिंग की अपडेट दे, दे दी जा रही थी, तो उसमें इसकी मांग भी थी। किसकी मांग थी कि जेई की भर्ती 200 वैकेंसी वेकेंट पद हैं उसकी भरी जाए। हालांकि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि 600 वेकेंट पद जो है Himachal Pradesh state state electricity board में चल रहे हैं, बट जो 600 प्लस पद जो है आपके उस पर जो है भर्ती जो है बैच वाइज होने के लिए जो है आपका जो है विधानसभा में भी इसकी बात की गई थी कि बैच वाइज भर्ती जो है इलेक्ट्रिकल की भरी जाए। बट उसके अलावा आप देखेंगे कि 200 पदों की मांग जो है जो है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के थ्रू जो है हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा की गई है, जो सर्विस कमेटी ने हिमाचल सरकार को की है। तो आप देखेंगे कि 200 पदों में जेई की भर्ती आने वाली है। तो अपनी तैयारी को और भी बेहतर बनाने के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो हमारे पास अभी दो ही बैच चल रहे हैं, जो कि इलेक्ट्रिकल और मेनली जो है आपका इलेक्ट्रिकल है और पुलिस का बैच है। आपको किसी देखिए टीजीटी की कोचिंग जो है हमने स्टार्ट करके रखी है। इलेक्ट्रिकल के लिए अभी कोचिंग के लिए हम जो है टीचर ला रहे हैं आपके लिए बेस्ट टीचर। और पुलिस की भर्ती के लिए अगर आपको स्टडी के लिए जितना भी मटेरियल या फिर कोचिंग चाहिए तो वो भी आप हम हमारे आ, हमारे जो एप्लीकेशन है वहाँ से ले सकते हैं। तो अभी की अपडेट पूरी तरह से मैंने आप सभी को बता दी। तो जितने भी इलेक्ट्रिसिटी में मुद्दे हैं वो ओपीएस को लेकर भी हैं और नई जो भर्ती को लेकर भी हैं, और टीममेट की भर्ती भी इसमें मेन है। तो क्या होगा आगे उसकी पूरी अपडेट आप सभी को दे दी जाएगी। तो वीडियो को जरूर से सभी लोगों के साथ शेयर करें ताकि उनको ये जानकारी जो है मिल सके। तो मिलते हैं अगली अपडेट में दोस्तों, तो धन्यवाद।